नमस्कार, hello and a very warm welcome to CIET NCERT's live phone in interactive program. मैं हूं तन्वी खुराना। इस वक्त आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 9 पर। नवी कक्षा के सभी छात्र हमारे साथ इस कार्यक्रम में शामिल हो सकते हैं। विज्ञान के इस कार्यक्रम में आज जिस चैप्टर पर हम बातचीत करने वाले हैं वो है chapter number 9, force and laws of motion. अगर आपके पास कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं तो आप अपने सवाल हम तक पहुंचाइए। नंबर है 8800440559। आप हमें फ़ोन कर सकते हैं और आप चाहें तो हमें ईमेल भी कर सकते हैं D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. आज हमारे साथ एक मेहमान मौजूद हैं, आइए आपका परिचय करवाना चाहेंगे मिस गरिमा शर्मा से। स्वागत है मैम आपका।
Thank you ma'am.
नमस्कार। मैम हैं T G T in natural science, government Sarvodaya Kanya Vidyalaya, sector 16, Rohini, New Delhi से। और मैम हमें बहुत सारी जानकारी देंगी force and laws of motion के बारे में। तो चलिए इस बातचीत को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम मैम से जानते हैं कि मैम Force की एक छोटी सी डेफिनेशन आप बच्चों तक पहुंचाना चाहेंगी।
मैम अगर हम बात करें Force की तो हम Force जो है अपनी डेली लाइफ में डेली हर जगह हर टाइम किसी ना किसी चीज़ को मूव करने के लिए हम Force लगाते हैं।
जी।
तो आज इस चैप्टर में बच्चों हम Force के बारे में पढ़ेंगे, effects of force, what are balanced and balanced and unbalanced force. उसके अलावा हम न्यूटन का लॉ समझेंगे। आज इस चैप्टर में हम ये सब करने वाले हैं।
जी मैम, आपने कहा कि किसी चीज़ को हम Force लगाते हैं कि वो मूव होता है, तो क्या आप डेली लाइफ से जुड़ी कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स दे सकते हैं?
बिल्कुल मैम, देखिए जैसे आपको मैं एक एग्जांपल देती हूँ।
जी।
ये हमारा एक स्प्रिंग है।
हम्म।
ये स्प्रिंग जो है अभी बिल्कुल नॉर्मल पोजीशन में है।
राइट।
जब मैं इसको पुल करती हूँ, यानी मैंने इसके ऊपर एक Force लगाया, तो ये एक्सपैंड हो गया।
हम्म। जी।
तो ये हमारा एक एग्जाम्पल है। उसके अलावा ये आपकी एक बॉल है स्माइली वाली, ठीक है। जब मैं इसको प्रेस करूँगी तो ये अपनी पोजीशन से अलग शेप में आ जाती है। तो ये हमारे कुछ एग्जाम्पल्स हैं। उसके अलावा अगर हम नॉर्मल लाइफ की बात करें तो हमें अगर डोर ओपन करना है, डोर क्लोज करना है, उस टाइम भी हम पुल और पुश करते हैं। तो ये सभी एग्जाम्पल्स जो हैं हमारे Force के एग्जाम्पल्स हैं।
जी।
डेफिनेशन की बात करें मैम तो Force जो है it is an effort that change the state of an object at rest और एट मोशन। यानी कि Force जो है वो एफर्ट है जो हमारी ऑब्जेक्ट की जो हमारी ऑब्जेक्ट को रेस्ट पे ले आता है, यानी कोई चीज़ मूव कर रही है तो उसको रेस्ट पे ले आएगा। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा जब क्रिकेट में एक बॉलर है वो बैट से बॉल को मारता है तो फील्डर का काम क्या होता है, उस बॉल को पकड़ना। तो कोई ऑब्जेक्ट जो थी वो मोशन में थी, गति कर रही थी और उसने उसको पकड़ लिया। हम फुटबॉल की बात करें तो जो गोलकीपर है, गोलकीपर क्या करता है, गोल बचाता है। तो जो मोशन में ऑब्जेक्ट थी उसको वो रेस्ट में ले आया। और कोई चीज़ हमारी रेस्ट पे है उसको हम मोशन में, जब हम स्टार्ट करते हैं अपनी हॉकी की गेम तो बॉल को हम नीचे रखते हैं, उसके बाद हॉकी की स्टिक से हम उसको मारते हैं, तो रेस्ट की पोजीशन पे मो-, मोशन में आ गई और जो मोशन में है वो रेस्ट में आ गई।
जी।
Next is it can change an object's direction and velocity. जो हमारा Force है वो किसी भी ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन को चेंज कर सकता है। सपोज हमें गाड़ी, हम सड़क पे चला रहे हैं बिल्कुल सीधी डायरेक्शन में और हमें यू टर्न लेना है या राइट टर्न लेना है, लेफ्ट टर्न लेना है, तो हमें स्टीयरिंग पे एक्स्ट्रा Force लगाना पड़ता है। Force can also change the shape of an object. Object की शेप को चेंज करने के लिए भी हमारा Force काम आता है। ये हमारे एग्जाम्पल्स हैं जो भी हमने आपको दिखाए थे। एक स्प्रिंग का एग्जाम्पल है कि वो कैसे नॉर्मल पोजीशन में था और हमने उसको पुल करा तो वो एक्सपैंड हो गया। Force moves stationary objects. जो स्टेशनरी ऑब्जेक्ट्स हैं, जो रुकी हुई चीज़ें हैं, मोशन में नहीं है, रेस्ट की पोजीशन पे हैं, उनको वो आगे मूव करता है। Force stops objects from moving. कोई भी चीज़ जो चल रही है उसको वो मूव करने से रोक देता है Force. Force changes the shape of a body. Body की शेप चेंज कर देता है और Force जो होता है वो डायरेक्शन भी चेंज करता है मोशन का। जैसे कि हमने देखा है कि हमें गाड़ी को किसी डायरेक्शन में लेके जाना है, साइकिल का अगर हमें राइट टर्न लेना है, लेफ्ट टर्न लेना है, तो हमें हैंडल जो है उसको मोड़ना पड़ता है।
राइट मैम, अगर हम एक वॉल की बात करें और दीवार को आप पुश करते हो, दीवार तो स्टेबल है, तो क्या उसमें भी हम कह सकते हैं कि कोई Force अप्लाई हो रहा है?
बिल्कुल मैम, इससे पहले आ, मैं आपको इसका आंसर दूं, मैं आपको एक इक्वेशन समझाना चाहूँगी। Force जो होता है वो इक्वल होता है m into A, where m stands for mass and A stands for acceleration. अब आपने जो क्वेश्चन पूछा है मैम, उस केस में जो हमारा जो हमारा Force है, आपने कहा कि दीवार पे हमने एक Force लगाया, लेकिन दीवार हमने देखा है कभी भी मूव नहीं होती क्योंकि उसमें मास तो है लेकिन वो एक्सेलरेट नहीं हुई, तो Force जो है हमारा इस कंडीशन में ज़ीरो हो जाता है।
ओके।
इसलिए वो वॉल मूव नहीं करती, क्योंकि हमने जितना Force हमने वॉल पे लगाया उतना ही Force वॉल हमारे ऊपर लगा रही है, इसलिए वो जो नेट Force होता है हमारा वो हमारा ज़ीरो हो जाता है। यहीं से हम इसकी यूनिट निकालते हैं।
की यूनिट क्या होती है। हमें पता है मास की यूनिट होती है किलोग्राम, यानी मास जो वजन होता है उसको हम किलोग्राम में मेजर करते हैं, और जो एक्सेलरेशन होता है उसे हम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में मेजर करते हैं। तो इसकी यूनिट हो गई हमारी kilogram metre per second square, जिसे हम वन न्यूटन भी कहते हैं। One newton is kilogram metre per second square. Next ma'am, introduction to force, sorry, balanced and unbalanced forces. अब हमें यह समझना है कि बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्सेस क्या हैं। When balanced force are applied to an object, there will be net no net effective force acting on the object. इसको हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे। आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, आपने टग ऑफ वार देखा है। टग ऑफ वार में दोनों साइड पे सेम पीपल होते हैं, सेम नंबर ऑफ पीपल होते हैं। फर्स्ट डायग्राम में हमें दिख रहा है कि दोनों तरफ सेम अमाउंट ऑफ फोर्स लग रहा है, 300 न्यूटन एंड 300 न्यूटन। तो यहाँ पर इस कंडीशन में कोई भी मोशन नहीं होगा, इसे हम कहेंगे बैलेंस्ड फोर्स। और बैलेंस्ड फोर्स की कंडीशन में कोई भी ऑब्जेक्ट मूव नहीं करती, वो जिस पोजीशन पे रखी है वो उसी पोजीशन पे रखी रहती है, क्योंकि आ, किसी भी चीज़ को मूव करने के लिए, जब भी कोई चीज़ मूव करेगी उसके लिए हमें एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स चाहिए होता है। नीचे वाले नेक्स्ट उसमें हम देख सकते हैं कि एक तरफ तीन लोग हैं, पर पर्सन 100 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे 300 न्यूटन का फोर्स लग रहा है और हमारी राइट हैंड साइड पे 100 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, जिस कारण से वो अनबैलेंस्ड फोर्स हो जाता है, क्योंकि बैलेंस नहीं है और इसी कारण से कोई भी ऑब्जेक्ट मूव करती है। इसका एक एग्जाम्पल हम और समझ सकते हैं, जैसे कि सपोज कोई ऑब्जेक्ट रखी है, एक हमने ऑब्जेक्ट रखी, एक बॉक्स रखा है और उस बॉक्स पे यहाँ से भी 100 न्यूटन का फोर्स लग रहा है और यहाँ से भी 100 न्यूटन का फोर्स लग रहा है। इस कंडीशन में वो ऑब्जेक्ट मूव नहीं करेगी क्योंकि जो फोर्स है, अमाउंट ऑफ फोर्स है, वो दोनों साइड पे इक्वल है। Balanced and unbalanced force. Unbalanced force is acting on an object change its speed और डायरेक्शन ऑफ मोशन। तो यहाँ से हमें समझ में आता है कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को मूव करना है तो उसके लिए हमें अनबैलेंस्ड फोर्स ही चाहिए होगा। It moves in the direction of the force with the highest magnitude.
मैम, क्या यहाँ पे अगर हम साइकिल की बात करें, बाइसिकल की, अ, अगर एक व्यक्ति बाइसिकल चला रहा है तो उस पे भी कोई Force अप्लाई होता है?
बिल्कुल मैम, जब हम साइकिल चलाते हैं तो जब हम पैडल मारते हैं तो हम अपने पैरों से उसके ऊपर एक Force लगाते हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि जब हम उस पर Force अप्लाई करते हैं तो कुछ देर बाद वो साइकिल रुक जाती है। आपने साइकिल चलाना शुरू करा, आप कुछ देर के लिए पैडल मारना बंद कर देते हो। जब हम पैडल को मारना बंद कर देते हैं उस कंडीशन में वो साइकिल थोड़ी देर तो चलती रहती है, लेकिन उसके बाद वो रुक जाती है। सेम हमने देखा है बर्ड्स के साथ, जब बर्ड्स फ्लाई करते हैं तो थोड़ी देर बाद वो अपने विंग्स को फ्लैप फ्लैप करके फ्लाई करते हैं और उसके बाद वो रेस्ट लेते हैं, तो कुछ देर तो वो उड़ते हैं, उसके बाद उनकी पोजीशन स्टेबल हो जाती है। तो इससे हमें ये समझ में आता है कि कोई और Force भी है जो हमारा इसके अलावा काम कर रहा है। उस Force को हम कहते हैं फ्रिक्शनल Force. तो हम डेफिनेशन समझेंगे फ्रिक्शनल Force की क्या होती है। Frictional force is the force generated by two surfaces that contact and slide against each other. इसका मतलब ये है कि जो भी दो ऑब्जेक्ट्स हैं जो मोशन में हैं, एक चीज़ हमारी स्टेशनरी है और एक हमारी मोशन में है, तो जो फ्रिक्शनल Force है वो कब लगता है? सपोज ये आपकी, सपोज ये आपका कोई एक, मैं एग्जांपल देती हूँ आपको कैरम बोर्ड से। कैरम बोर्ड जब हम खेलते हैं तो हम उस पर पाउडर डालते हैं।
राइट, थोड़ा स्लिपरी हो जाए सरफेस।
क्यों डालते हैं? ताकि स्लिपरी हो जाए, क्योंकि जब हम पाउडर नहीं डालते हैं तो क्या होता है, वो जो हमारी गीटियां हैं वो मूव नहीं करती, तो जो Force ऑफ फ्रिक्शन है वो उसको मूव नहीं करने देता। लेकिन जैसे ही हमने उसके ऊपर एक पाउडर डाल देते हैं तो वो उसकी फ्रिक्शन कम हो जाता है। तो जो Force ऑफ फ्रिक्शन है वो हमेशा कॉन्टैक्ट में होता है और फ्रिक्शन का जो Force होता है वो हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में होता है। जिस डायरेक्शन में मोशन हो रहा है उससे अपोजिट डायरेक्शन में फ्रिक्शन का Force काम करता है। Now there are some factors which affect frictional force. These forces are mainly affected by the surface texture. उस सरफेस का, जिस, जिस सरफेस पे कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रही है, फॉर एग्जांपल हम क्रिकेट ग्राउंड की बात करते हैं, तो जो बॉल है, जब कोई बॉलर बॉल को, अ, क्रिकेटर के पास पहुंचाता है और बैट्समैन उसको मारता है, तो कुछ देर बाद अगर हम ना भी चाहें, कोई फील्डर अगर ना भी हो उस बॉल को पकड़ने के लिए, तो वो चलती चलती कुछ देर बाद खुद ही रुक जाती है, क्योंकि उस केस में जो हमारी बॉल है उस बॉल और जो हमारी सरफेस है ग्राउंड की, कॉन्टैक्ट जो है बॉल का जो लोअर वाला पोर्शन है उसका और जो हमारा ये ग्राउंड है, इन दोनों के बीच जो कॉन्टैक्ट हो रहा है वहाँ फ्रिक्शन का Force काम करता है और किसी भी सरफेस पे हमारा फ्रिक्शन का Force काम नहीं करता। तो ये जो बॉल है कुछ देर बाद चलते चलते अपने आप ही रुक जाती है।
एक एग्जाम्पल देखो, हमने इसमें दिखाया है आपको, आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, दो बच्चे आपके सामने हैं जो इस बॉक्स को पुल करने की, पुश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस केस में आपने देखा कि जो एरो है ऊपर वाला, वो जो बच्चे धक्का मार रहे हैं, पुश कर रहे हैं वो है, और जो नीचे वाला एरो है वो हमारा फ्रिक्शन का Force है। दोनों ही अगर सेम अमाउंट में होंगे, यानी कि हमारा Force और जो हमारा फ्रिक्शन है अगर सेम अमाउंट में होता है तो वो बॉक्स नहीं खिसकेगा। सेकेंड कंडीशन में भी यही है। और थर्ड कंडीशन में जो हमारा Force है, जब इन बच्चों ने और तेज धक्का लगाया, उस कंडीशन में अमाउंट ऑफ Force ज़्यादा हो गया और जो अमाउंट ऑफ फ्रिक्शन है वो कम हो गया। तो इस कंडीशन में हम कहेंगे कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये आगे मूव कर जाती है।
जी।
नेक्स्ट मैम, इसमें हम, अब ये तो बात हमने करी Force की, अब हम बात करते हैं मोशन की।
Force की।
ये हमें समझ में आ गया कि कोई भी ऑब्जेक्ट जब मूव कर रही है that means उसके लिए कोई एक्सटर्नल Force लगा है।
हम्म।
तो न्यूटन का फर्स्ट लॉ हमें कहता है कि a body remains at rest और in motion until और unless it is acted on by a net external unbalanced force. और इसको हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। अब लॉ ऑफ इनर्शिया क्या है, इसको हम एक एग्जांपल से समझेंगे। आपके सामने एक एक देखिए, ये एक ग्लास है और ये एक हमारा कार्ड और उसके ऊपर हमने कॉइन रखा है, ठीक है। अब हमने समझा कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो या तो वो रेस्ट में रहेगी या वो मोशन में रहेगी, अपनी जो उसकी आदत है, जो उसकी आदत है उसी में रहेगी अनटिल और unless it is acted upon by a net external force. अब जो ये आपका कार्ड है इसके ऊपर मैं एक Force लगाती हूँ, मैंने एक Force लगाया तो जो हमारा Force था वो मैंने कार्ड पे लगाया, लेकिन जो ये कॉइन है ये अपनी जगह स्टेबल रहा। ये हमारा लॉ ऑफ इनर्शिया है, क्योंकि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है जिस पोजीशन में है वो उसी पोजीशन में रहना चाहती है। जैसे कि इस केस में हमने समझा जो कॉइन है, कॉइन जो है वो अपनी ही पोजीशन में रहना चाहता है, लेकिन जब हमने कार्ड को मूव किया, जब हमने कार्ड को हिट किया तो कार्ड तो आगे बढ़ गया, लेकिन जो कॉइन था वो अपनी ही पोजीशन में रहने की टेंडेंसी रखता है।
अगर आप कार्ड और कॉइन दोनों को पुश करती तो क्या वो दोनों ही आगे बढ़ जाते या?
मैंने दोनों को ही पुश किया था, लेकिन यही हमारा लॉ ऑफ इनर्शिया है। इसको मैं एक एग्जांपल से और समझाना चाहूँगी।
जी।
आपने देखा होगा जब हम कार चलाते हैं, कार चलाते हुए अचानक जब हमारी ब्रेक लग जाती है तो ब्रेक लगाते हुए हम आगे की ओर गिरते हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो हमारी बॉडी है वो इनर, उसको एक मूवमेंट मिली हुई है, वो मूव कर रही है, कार के साथ साथ मूव कर रही है, लेकिन जब अचानक से ब्रेक लगती है तो जो हमारा कांटेक्ट है लेग्स का कार के साथ, वो तो हमारा रेस्ट की पोजीशन मतलब उसमें रहता है, लेकिन जो हमारी बॉडी है वो आगे की ओर इसलिए गिर जाती है क्योंकि वो अपनी जिस पोजीशन में चल रही थी, स्पीड में चल रही थी, वो स्पीड में ही रहना चाहती है, उसको रुकना पसंद नहीं है, तो इसलिए हम आगे की ओर गिर जाते हैं।
हम्म।
दूसरा एग्जाम्पल, जब हम बस में ट्रैवल करते हैं, बस में भी ट्रैवल करते हैं, मेट्रो में ट्रैवल करते हैं, अचानक से जब हमारी रुकती है मेट्रो तो हम आगे की ओर गिरने की कोशिश करते हैं, हम अपने आप ही झुक जाते हैं आगे की ओर।
छुप जाते हैं।
और ये जो कॉइन वाला है ये भी मैंने आपको अभी समझाया।
राइट।
उसके अलावा हमारे डेली लाइफ से और भी एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि जब हम डोर मैट है, जब आपके घरों में डोर मैट होती है, आपने देखा होगा उसमें बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं। जब उन पार्टिकल्स को जब तक हम नहीं झाड़ते, जब तक हम उसको नहीं कहीं किसी चीज़ से हिट करते, वो उसी के अंदर रहते हैं। लेकिन जब हम उसको किसी चीज़ से हिट करते हैं, सपोज हमने रॉड से किया या हमने दीवार पे मारा, तो जो उसके डस्ट पार्टिकल्स हैं वो बाहर निकल कर आ जाते हैं।
जी।
ऐसे ही अगर हम क्लासरूम की बात करें तो चौक जो हमारा डस्टर है, डस्टर के साथ जब उसमें डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, जब हम दीवार पे हिट करते हैं, तो जब हम दीवार पे हिट करते हैं तो जो डस्ट पार्टिकल्स हैं वो उसी में रहते हैं तब तक जब तक कि जब तक कि उसकी हम पोजीशन चेंज नहीं करते। हम जब तक दीवार पे हिट नहीं करेंगे वो आगे अपनी मूवमेंट नहीं लेगा।
राइट। तो ये हो गया न्यूटन का फर्स्ट लॉ। क्या आप बता सकती हैं न्यूटन के कितने लॉ हैं जो क्लास नाइन्थ के बच्चों के कोर्स में है?
टोटल मैम थ्री लॉज हैं हमारे न्यूटन्स के, Newton law first, second and third.
हम्म।
आज के सेशन में हमने न्यूटन का फर्स्ट लॉ समझा है। इसी के साथ एक चीज़ और होती है, लॉ ऑफ जो इनर्शिया है, उसके साथ एक चीज़ और जुड़ी हुई है जो कि है मास। अभी हमने समझा कि मास जो होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का वजन है, द्रव्यमान है, कि उसके अंदर कितना वजन है। तो जब तक कि कोई ऑब्जेक्ट, जितना ज़्यादा किसी ऑब्जेक्ट का वजन होगा उसको मूव करना उतना ही मुश्किल होता है।
हम्म।
सपोज एक एग्जांपल समझेंगे, एक हमारा पेन है, हम इस पेन को इजीली पुश कर पाते हैं या एक हमारे सामने एक बड़ा सा स्टोन रख दें, हम उसको पुश कर पाते हैं।
हम्म। हम पेन को इजीली पुश कर पाते हैं।
पेन को इजीली पुश कर पाते हैं क्योंकि उसमें क्या है, इसका मास कम है और जो स्टोन है उसका मास ज़्यादा है।
हम्म। कम है, ज़्यादा है।
इसी तरह हम देखते हैं अपने घर में एक बेड को खिसकाना मुश्किल होता है और उसके अलावा एक चेयर को खिसकाना इजी होता है।
जी। बहुत आसान होता है।
तो यही हमारा लॉ ऑफ इनर्शिया है जो हमें बताता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है तो वो मोशन में ही रहना पसंद करेगी। इसको हम एक और आसान एग्जाम्पल से समझते हैं कि जैसे बच्चे हैं, बच्चे कब पढ़ते हैं?
जब एग्जाम आते हैं।
जब एग्जाम आते हैं तो उनके ऊपर एक एक्सटर्नल Force लग रहा है, वरना वो घर में आराम से बैठे रहते हैं, उनके ऊपर कोई Force नहीं है तो वो नहीं पढ़ते।
जी।
जैसे ही उनके ऊपर Force लगता है, एग्जाम का प्रेशर आ गया, Force लग गया, तो वो क्या करते हैं, फटाफट पढ़ना शुरू कर देते हैं। हम घर में बैठे हैं आराम से, अचानक से जब मम्मी की डांट पड़ेगी, एक Force लगा, तभी हम उठ के कोई काम करते हैं। तो Law of Motion में जो हमारा फर्स्ट लॉ है वो हमें यही बताता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है तो वो मोशन में रहेगी, अगर वो रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पर ही रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य असंतुलित बल कार्य नहीं करता।
जी।
और यही हम अपने दैनिक जीवन में बहुत सारे एग्जाम्पल्स देख पाते हैं।
जी।
अब ये बच्चे आपके लिए कुछ होम असाइनमेंट्स हैं, ये हमने डिस्कस करे हैं आपके साथ सभी questions.
Question number 1 कहता है,
Question number 1 is which of the following is the SI units of force. इनमें से कौन सी Force की SI unit है? Option 1 is KG M S square, metre per second square. Option B is KG metre per second. Option C is newton metre and option D is newton. तो आपको इनमें से बताना है और कोई एक से ज़्यादा ऑप्शन भी करेक्ट हो सकते हैं। Question number 2 is which of the following is true about force. Force के लिए इनमें से कौन सी बात सही है? First is force is invisible, force जो है वो इनविजिबल है। Force can move a body, force जो है किसी बॉडी को मूव कर सकता है। It can deform a body and D is all of the above. Third is a coin placed on a card. अगर हम एक कॉइन को प्लेस कर दें कार्ड पे तो क्या होगा? It remains at rest because of, वो क्यों रहता है वहां पर? A is inertia of rest, B two forces act on the coin which balance each other, third no unbalanced force acts on it, and third, uh, fourth is all of these. Next question, define 1 newton, and next, last one is write any 3 effects of force. आप सभी बच्चे इन क्वेश्चंस को ट्राई करेंगे घर पे और कोई भी डाउट्स हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं।
Thank you, thank you so much ma'am. जैसा कि आपने कहा बच्चे हमें मेल कर सकते हैं। Mail ID है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. And, uh, मुझे लगता है कि हमारे पास बहुत सारे आंसर्स आने वाले हैं। Thank you so much ma'am, आपने बहुत अच्छे से Force और Laws of Motion का कॉन्सेप्ट बच्चों तक पहुंचाया। Thank you so much आज हमारे साथ जुड़ने के लिए। thank you.
Thank you so much ma'am.
Thank you सभी दर्शकों का भी हमारे साथ जुड़ने के लिए। ये बहुत ही अच्छा सेशन था। अगर आपने किसी भी कारणवश इसे नहीं देखा है तो आप इसे दोबारा देख सकते हैं। जाने से पहले एक जानकारी देना चाहेंगे, NCERT की जो किताबें हैं नए एकेडमिक सेशन 2023-2024 के लिए, अब वो पूरे भारत में उपलब्ध हैं। आप चाहें तो उन्हें डायरेक्टली सेल्स काउंटर से खरीद सकते हैं या घर बैठे-बैठे आप उनका ऑनलाइन ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N पर। और अगर आप चाहें तो पी डी एफ वर्जन डाउनलोड भी कर सकते हैं एन सी ई आर टी, दीक्षा या ई पाठशाला की वेबसाइट या उसके मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से। तो ये कार्यक्रम यहीं समाप्त करते हैं। थोड़ी देर में इंग्लिश की एक क्लास लेकर फिर से हाजिर होंगे क्लास नाइन्थ के सभी बच्चों के लिए, और जिस टॉपिक पर बातचीत होगी वो होगा poem on killing a tree. तो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा ई विद्या चैनल्स पर। Thank you so much, have a great day ahead. नमस्कार।